सेवा नाम साई बंदे अलग है साई पूजा सेवा नाम साई बंदे अलग है साई पूजा हर जीवों में साई बसा है हर जीवों साई पूजा चैनल के सभी साई भगतों कोटी कोटी पर नाम इस बार मैं सिड्डी दिसंबर मामी कहा था तो जब भी मैं सिड्डी जाता हूँ तो बाबा से प्रे करके जाता हूँ कि बाबा ये काम मेरा करवा दिजेगा और वहां जाते ही सिड्डी जाते ही वहां मेरी मुनों कमना पूर्ण होती है पिछले बार भी मैं जब सिड्डी गया था पिछले दिसंबर मामें 2021 में तो यहां सोच करके गया था कि बाबा आपका तीर सिजल मुझे मिले और जिस फोटल में ठारा वहां के अंकल जी से मैंने बोला कि बाबा का तीर सिजल चाहिए अंकल जी ने बताया कि मेरे ही दोस्त के घर से वह बाबा का तीर सिजल जाता है साठ साल से गरम ठंडा पानी गरम ठंडा पानी वहीं से बाबा का मंगल अशनान के लिए जाता है और वजल मुझे प्राप्तवी जिसका सिवन मैं आज भी कर रहा हूँ उसी करम में साइं पुजा चैनल में पुजा दिदी के चैनल में मैं यह अपना experience से एड़ किया था है इस बार भी मैं जब यहां से किसंगन से मैं किसंगन बियार करेने वाला हूं किसंगन जिला पियार का बियार इस्टेट करेने वाला हूं जब मैं इस पर गया तो मेरे मन में ख़ाइज थी कि पुजा दीदी तो सिड्डी जाते ही रहती है और कंटेशली सिड्डी में ही अधिकतर समय बाबा के साथ वैतित करती है इसी करम में 18 दिशंबर 2022 को जब मैं रात में मेरी काड़ी भी थी उज़ें जाने के लिए और तिन दिन से मैं वह सिड्डी में ही था अचनक मन में चाबरी अस्थान का दर्शन करके जब मैं द्वारी का माई के तरफ आया तो मन में सोचने लगा बाब से कहा कि पुजा दीदी से कास मुलाकात हो जाती जो मैं किस इंगन से भी सोच के गया था कि दीदी से इस पर मुलाकात होगी सिड़ी में मुलाकात हो जाए और देखता ही देखता है मतलब एक मिनट के अंदर में देखता हूँ कि द्वारी का माई के आगे में पुजा दिदी बैठी हुई है दिदी से मुलाकात किया मैं अपने शौप परिवार के सांथ और किशन गंच के और दो परिवार थे उन लोगों के सांथ दिदी से मुलाकात हुई और दिदी के सांथ अपना इंटर्विव भी साजा किया द्वारी का माई के आगे में इस बार का मेरा सबसे बड़ा अनुभब यही रहा मेरी दिल में चाहत थी मेरी दिल में उमीद थी बाबा से प्रे किया था कि पोजादेदी से मुलाकात हो सिड्डी में और मेरी मुलाकात पूर्णगवी जिसे मैं अपने सब्दों से क्या बया कर सकता हूँ कि बाबा मन की मुलाद पुड़ी करते हैं साइना सुनते हैं हर पल सुनते हैं कुछ तत्यचन देते हैं कुछ बाबा का ये डिवाइन टाइमिंग आएगा आता है उसी टाइमिंग पे बाबा का बाबा से मांगे भी मुराद पुरी होती है इसलिए हम सभिसाई भगतों से निविदन करता हूँ अनुरोद करता हूँ कि वह तो साहित ना हो बाबा सब की सुनते हैं बाबा सब की आस पूरा करते हैं बाबा के दर से कोई खाली नहीं किया है नहीं जाएगा ये सिरिष्टी जब तक रहेगी तब तक मेरे साही बाबा का आसिरबात सभी पर बनावा रहेगा सब की कामना पुर्ती होगी सब की मुनो कामना पुर्ण होगी बाबा सब के अंगसंग रहते हैं हिरदे में बास करते हैं मन में बिराजते हैं कदम कदम साथ चलते हैं हाथ थामे वे रखते बाबा दया के सागर है सारा जहां है साई बाबा हर पल पल बाबा हर च्छन सभी साई भगतों पर सभी पर किरपा करते हैं बस महसूस करने किया भी सकता है बाबा और रिश्य रूप में किसना किसी रूप में किसी को भेज के अपने सारे कारे करवा लेते हैं और बाबा का एक वचन भी है 11 वचन में भार तुम्हारा मुझ पर होगा वचन न मेरा जूटा होगा बाबा से आप जो मांगोगे जो नहीं भी मांगोगे मन की बात सब जानते हैं बाबा से तिनका तिनका हर बात बाबा को खबर है बाबा को पता है और साइनात के किरपा से ही आज साइन पुजा चैनल में में सिद्धी जो गया था उनकी वीडियो साजा हुई आज दिदी के ही से ही बहुत सारे साइन भक्त मुझे भी जान पा रहे हैं ये बाबा के ही किरपा है बाबा के ही द्वारा ही रशावा ये लिला है और अनेको जिंदगी में बाबा का ऐसा ऐसा लिला जिसके अगर मैं पुरी पुस्तक भी लिख दू तो भी कम पर जाएगा अगाद सागर है बाबा के लिला लिला का न कोई पार पापाया है न पार पा सकेगा. ओम शाहिराम